और अब पान साल पूरे होने पे सबसे जादा संतुष्टी इस बात की है कि ये पान साल हम लोगों ने जीसुस क्राइस्ट के बताएवे रस्ते पे सरकार चलाने की कोशिश की पूरी जीसुस क्राइस्ट ने गरीबों की सेवा की उनकी जिंदिकी से में इतने उधारन हैं इतने इंसिडेंट्स सुनने को मिलते हैं पढ़ने को मिलते हैं बाइबल में कि किस तरह से कोई बिमार था, उनकी बिमारी दूर की, तरे तरे के इंसिडेंट्स है, हम लोगों ने भी दिल्ली के अंदर गरीबों का इलाज कराने के लिए जगे-जगे मोहल्ला क्लिनिक खोले, गरीबों का इलाज कराने के लिए सरकारी अस्पतालों के विवस्था को दुरुस्त गिया बहुत सारे नए सरकारी अस्पताल खोले सब के लिए इलाज मुफ्त किया गरीबों के लिए स्कूलों की अच्छी विवस्था की शिक्षा की अच्छी विवस्था की हम पूरी कोशिश यही कर रहे हैं कि जो जीसस क्राइस ने अपने जीवन में संदेश दिया था हम लोग तो बहुत छोटे लोग हैं मामूली लोग हैं अगर उनके बताएवे रस्ते पे एक परसेंट भी अमल कर पाएं तो हम अपने आपको सुभागेशाली समझेंगे लेकिन मुझे लगता है सबसे बड़ा संदेश उनके जीवन का था कि आपके साथ कोई कितना भी बड़ा अन्याय करे आपका कोई कितना भी बड़ा दुश्मन हो उसे माफ कर देना है जीसिस क्राइस को जब अन्तिम खशन थे उनके और उनको तरे-तरे की यातनाएं दी जा रही थी उनको तरे-तरे से प्रताडित किया जा रहा था तब भी वो अन्तिम खशन बे मी उन सब लोगों को माफ कर देते हैं जिन लोगों ने उनको इतनी बड़ी बड़ी यातनाएं दी थी मैं अपने मन में सोच रहा था क्रिस्मस वाले दिन जब मैं चर्च में गया था तो मैं मन में सोच रहा था हमारे साथ कोई जरा सा कुछ गलत कर दे हमारे मन में तुरंट आता betी इसको तो मैं मजा चखांगा आता है की नहीं आता है और अगर हमारी थोड़ी भी पावर हो उसके उपर तो फिर हम उसको मजा चखाने भे तो एक इंसानी प्रबृति है कि हम सामने वाले को अगर कोई हमारे साथ जरा सा कुछ बुरा करता है हम उसको बदला लेने की कोशिश करते हैं ये साही नहीं है इससे समाज आगे नहीं पागे नहीं बढ़ती है यही मैसेज, सबसे बड़ा मैसेज मुझे लगता है जीसस क्राइस्ट का यही है जो उन्होंने अपने मरते वक्त दिया था कि आप से कोई कितना भी बड़ा आपको यातना दे आपका कोई कितना भी बड़ा दुश्मन हो हमें उसको माफ करना है और माफी सबसे बड़ी मुझे लगता है कि इनसान की क्वालिटी है तो मैं फिर से बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ कि आप सब लोग इतनी ठंड में समय निकाल के आए